नमस्कार दोस्तो मेरा नामे प्रेरक और आप देख रहे हैं प्रेरक्स टेक वर्ड मेरा टेकनोलोजी न्यूस चैनल सो आज भी मैं बहुत सारे इंट्रेस्टिंग टेकनोलोजी न्यूस लेकर आया हूं होफुली आपको ये सब न्यूस पसंद आएंगे चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहला न्यूस दोस्तों आपको पता होगा कि थोड़े टाइम पहले यूएस्बी 3 इंट्रोड्यूस वा था करें 4-5 अगो और यूएस्बी 3 का जो एक जो उस्ट एँऊबियस इस जो यूएस्बी था यूएस्बी तू रिगिवियर्ड़ जो वह जो यूँएस्बी बाउट सालों से यूएसू था यूस्पी तू वर्सन क्या उससे अरौं रहेगा उस्बी 2 और योस्बी 3 जो योस्बी 1 टाइप पोर्ट युज़ करते हैं जबकी यूएस भी 4 है वो यूजबी तैप सी पोड जो आपको फंडरबोल्ट जैसा छो पोर्ट मिलता यूजबी टाइप सी पोड़ को ऑफर करता है उतना धी यह जो यूजबी 4 ए वो बै को एक हाई स्पीड मॉनिटर को USB से कनेक्ट करना है तो आप वो कनेक्ट कर सकते हैं similarly अगर आपको data transfer करने के लिए हाट डिस्क कनेक्ट करना है तो USB का जो हब है या तो जो इसको यूज करके आप दोनों डिवाइस को कनेक्ट कर सकते हैं सपोज आपका जो वीडियो है वो 15 gbps ले रहा है तो बाकी का जो स्पीड है वो आपका hard disk को automatically allocate हो जाएगा USB-C है उसके लिए Intel का कुछ भी जैसे थंडर बोल्ट के लिए जो चाहिए था वैसा कोई भी रॉयल्टी पे करने नहीं करना है सो काफी सारे जो device manufacturer है वो थंडर बोल्ट और USB-C को merge करके सेम पोड में आपको access दे सकते हैं हला कि यह जो USB-C USB 4 पोड है वो अभी इमिजेटली आपको नहीं मिलेगा यूज करने के लिए रफली 10-12 months यानि की एक साल या जाला भी हो सकता है लेकिन जबी भी आया 40 Gbps is a huge speed और काफी सारे device उसको opt करेंगे ऐसा मेरा मानना है आपको कैसा लगा यह USB 4 उसका speed और feature मुझे थोड़ा comment section में जरूद बताईए दूसरा update है वो Google का assistant दोस्तों Google जो है वो periodically काफी सारे उसके जो feature Google assistant के वो regularly update करता रहता है recently जो feature Google ने इंट्रोडियूस किया वो WhatsApp कॉलिंग का जिया दोस्तों आप Google को hey Google WhatsApp video to pray रख command देंगे तो directly आपके voice command से WhatsApp का video calling जो है वो open कर देगा so video और audio calling जो है वो आप Google voice assistant से आप कर सकते हैं दोस्तों आपको कैसा लगा ये feature मुझे आप comment section में जरूर बता दीजे दोस्तों दूसरा जो update है वो OnePlus की तरफ से मैंने आपको पहले एक पूराने जो वीडियो है टेक न्यूज का उसमें अरड़ी बताया था कि OnePlus जो है वो 4K QLED TV लाँच करने वाला है तो अभी ये दिन दूर नहीं है जब OnePlus उसमें एक और जो डीटेल सामने आया है अमेजों की वेबसाइट पर जो पब्लिश हुआ है एकोडिंग लिए 55 इंच का QLED TV होगा और उसके अलावा उसमें Dolby Atmos जो सिनेमेटिक आपको सराम साउंड है वो प्रोवाइट करेगा उसमें 50 Watt का audio output रहेगा जो एक यूज output है मेरे हिसाब से और Dolby Vision जो आपको एक बहुत ही अच्छा सिनेमेटिक विजुल प्रोवाइट करेगा अच्छा brightness और आपको दिखने के मिलेगा और उसके अलावा एक और जो उसका CEO है लू पेटे उसने एक रिमोट का भी रिसेंट्ली रिविल किया जिसमें आप देख सकते हैं कि उसमें गूगल का वाइस असिस्टेंट का सपोर्ट के लिए एक बटन है और यह बहुत स्लीक रिमोट लग र रहे गा सूध डूट्व बजेट सेग्मेंट में घंडरिय वैइसा सेग्में में यह रहेगा आपका क्या अनुमाने सब्याइस में गडर बताना चाहि है तो बता सकते हैं दूसरा आपडेटनें आपका मिलग एक और Evangelium में मैं एक ढूंट launch करने वाला है जिसमें वो उसके जो smart devices है जैसे कि ringing bell जो है वो है या 70 each का MI का जो TV है LED TV वो इंटर्यूस करने वाला है उसके अलावा काफी सारे smart devices है IoT जो है internet of things के जो devices smart devices जो आप voice command से control कर सकते हैं वो events में launch करने वाला है so stay tuned रही है 17th September को जैसे मुझे कुछ updates आएगा मैं ये channels में आपको तुरंट बता दूँगा दोस्तों अगर आपने मेरी channel को subscribe नहीं किया तो subscribe कर लीजे because आपको जैसे subscribe करेंगे मैं जैसे नया video publish करूँगा आपको notification आजाएगा next news की तरब चलते एपल जो है 10th September को नए आइफोन लांच करने जा रहा है और जो recently news publish हुआ accordingly live event आप YouTube में live streaming उसका देख सकते हैं जिया दोस्तों first time Apple YouTube में ये event को live stream करने वाला है exciting iPhone के models आपको देखने को मिलेंगे लेकिन अभी जो US और चाइना का जो ट्रेड वार हो रहा है accordingly मुझे लग रहा है कि iPhone और ज्यादा कॉस्टी होंगे और इतने सारे कॉस्टी होंगे कि आपको जैसे पता होगा किसी ने iPhone लेने के लिए अपनी किडनी सेल कर दी थी होफुली ऐसा समय ना आ जाए कि वो दूसरा जो परसन है वो भी अपना कोई और आइफोन लेने के लिए डोनेट या सेल करना पड़े तो दोस्तों आज के लिए बैस इतना ही था होफुली आपको यह वीडियो पसंद आयोगा पसंद आ गया तो बाइडिफोर्ट लाइक क हुआ हुआ है